अस्सलाम वालेकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग वर्चुअल क्लासरूम में मैं सैयद मोहम्मद हुसैन आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, आज हम जमात आठवीं मजमून जोग्राफिया सबक नंबर छः ज़मीन का इतलाक़ इसका हिस्से दुवम का मुतालिया करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। बच्चों, हम लोग जमात आठवीं मजमून जोग्राफिया सबक नंबर छः ज़मीन का इतलाक़ इस्तेमाल, इसका मुतालिया हमने शुरू किया था और इसकी पहली वीडियो में हमने चंद चीज़ें देखी थी, जैसे ज़मीन का इतलाक़ क्या होता है, देही ज़मीन का इस्तेमाल कहाँ होता है, शहरी ज़मीन का इस्तेमाल कहाँ होता है, ज़िराई ज़मीन, अफ्तादा ज़मीन, जंगलाती ज़मीन, चरागाह, इनका मुतालिया हम कर चुके हैं। और उसके साथ साथ हम शहरी ज़मीन में इस्तेमाल होने वाले तमाम चीज़ों के बारे में पढ़ चुके हैं। शहरी ज़मीन में कारोबारी इलाक़े, रिहायशी इलाक़े, हमलो नकल की सहूलियात का इलाक़ा, अवामी सहूलियात का इलाक़ा, तफरी मुकामात, मुश्तरका ज़मीन का इस्तेमाल का इलाक़ा, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम पिछले वीडियो में सीख चुके हैं। आइए आज हम इसके आगे का मुतालिया करते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं उबूरी इलाक़ा और ज़ैली शहर। तो चलिए शुरू करते हैं। उबूरी इलाक़ा और ज़ैली शहर। शहरी बस्तियों के सरहदी इलाक़ों से बाहर जहाँ से देही बस्तियाँ शुरू होती हैं, इनके दरमियान का इलाक़ा उबूरी इलाक़ा कहलाता है। इस इलाक़े की ज़मीन के इस्तेमाल में शहरी और देही इलाक़ों का मखलूत इस्तेमाल नज़र आता है। इस इलाक़े में वक्त के साथ साथ देही इलाक़े बतदरीज शहरी इलाक़े में तब्दील होता नज़र आता है और इसी से मरकज़ी शहर के पास ज़ैली शहर बनते हैं। मसलन बांद्रा, भांडुप वग़ैरह मुंबई शहर के ज़ैली शहर हैं।
आगे हम लोग बढ़ते हैं मनसूबाबंद शहर की जानिब। सनती इनकलाब के बाद दुनिया भर में बड़े पैमाने पर शहरी कारोबार का अमल शुरू हुआ, लेकिन शहरी शहरकारी का ये अमल मनसूबाबंद न होने की वजह से हर शहर बेकायदा तौर पर बढ़ते चले गए। इसकी अगर मिसाल बच्चों हम लोग देखेंगे, मुंबई का शहर है, यहाँ पर आपको कोई प्लानिंग नज़र नहीं आएंगी, यानी बेकायदा मतलब जहाँ जगह मिली वहाँ पे लोगों ने झोपड़ियाँ बना दी। तो ये जैसे जैसे ज़मीन रोज़गार की तलाश में लोग शहरों की तरफ आते गए रोज़गार की तलाश में, और फिर जैसी भी बस्तियाँ बसी इसमें कोई फ़ायदा नहीं था, इस वजह से ये तमाम चीज़ें हुई। रोज़गार के मौके दस्तयाब होने की वजह से बड़े पैमाने पर आबादी शहर की तरफ नक़ल मकानी करती है, जिसकी वजह से शहरी इलाकों में जगह की दस्तयाबी हमेशा एक मसला बनी रहती है। शहर में कारोबार आसानी से मिल जाते हैं, शहरों में सनतें होती हैं, बड़े बड़े कारखाने होते हैं, नौकरी आसानी से मिल जाती है। इस वजह से क्या होता है, लोग शहरों की तरफ नकल मकानी करते हैं, यानी गांव से शहरों में आके बस जाते हैं। अब शहरों में मसला क्या होता है कि शहरों में जो है ज़मीन का सबसे बड़ा मसला है, ज़मीन आसानी से मिलती नहीं है। ऐसे में जो है शहरों में ज़मीन के इतलाक़ पर बड़े पैमाने पर तनाव दिखाई देता है। महदूद ज़मीन और उसके इस्तेमाल में पाए जाने वाले तनाव के अलावा शहर के रोज़ अफ़ज़ा बढ़ते जाने से मुतालिक मुस्तकबिल के पेश नज़र मनसूबाबंद शहर बसाने के बारे में गौर ख़ौज़ किया जाने लगा। शहरों को बसाने से क़ब्ल ही शहरी ज़मीन की मुनासिब इस्तेमाल के बारे में मनसूबाबंद खाका तैयार करके इसके मुताबिक शहरों की तरक्की की जाने लगी। अभी शहरों को अगर बसाना है तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है खाका, यानी एक नक्शा, एक प्लान होना चाहिए। वहाँ पे सड़कें किस तरह की हो, पानी की निकासी किस तरह हो, लोग जब रहेंगे तो उनको तमाम फैसिलिटीज़ मिलना बहुत ज़रूरी है। अब हम लोग जब फैसिलिटी की बात करते हैं तो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है पानी, बिजली की ज़रूरत होती है और आमद रफ्त के ज़राए। ये तमाम के लिए एक मनसूबाबंद खाका नक्शा ज़रूरी होता है। उसके बाद जाके शहर क्या करते हैं, तरक्की करते हैं। तो अगर तमाम चीज़ें सलीका मंदी से होगी, बाकायदा तौर पर होगी, प्लानिंग के साथ होंगी, तो एक अच्छा शहर बन सकता है। जैसे मिसाल के तौर पर यहाँ पे कुछ शहरों के नाम दिए हुए हैं, सिंगापुर, सेउल जनूबी कोरिया में, ज़्यूरिख स्विट्ज़रलैंड, वाशिंगटन डीसी जो कि अमेरिका में है, जिसे हम उर्दू में रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका कहते हैं, ब्रासीलिया ब्राज़ील में और उसी तरह हिंदुस्तान में चंडीगढ़, भुवनेश्वर, ये हमारे भारत में एक मनसूबाबंद शहरों की मिसालें हैं। आइए इन तस्वीरों के ऊपर नज़र डालते हैं बच्चों कि ये मनसूबाबंद शहरों की बेहतरीन मिसालें हैं। बताइए तो भला बच्चे, शक्ल के ऊपर गौर करते हैं। इसमें ज़मीन के इस्तेमाल से मुंसलिक दायरों का मुताला कीजिए और दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब लिखिए। एक शक्ल आपके सामने दिखाई दे रही है। यहाँ पर दो मुल्कों के बारे में बताया गया है। पहले जो कलर है उनके बारे में समझ लेते हैं। जो पीला कलर है वो है काबिल काश्त। रेड कलर को बताया गया है लाल रंग को मुस्तकिल काश्त में। ग्रीन कलर यानी हरे रंग को ज़ेर जंगलात यानी जंगलात का इलाका। ब्लू कलर यानी नीले कलर को हम मुस्तकिल चरागाह की तरफ देख रहे हैं और जो दीगर है उसके लिए हमको एक डार्क येलो कलर बताया गया है। आइए यहाँ पे कुछ सवालात दिए हैं, हम उनके जवाबात हासिल करने की कोशिश करते हैं। ये दो तस्वीरें दी गई हैं। पहली तस्वीर है जापान में ज़मीन का इस्तेमाल 2011 में किस तरह किया गया है, जिसमें जो काबिल काश्त ज़मीन है वो है ग्यारह अशारिया सात फ़ीसद, मुस्तकिल काश्त का इलाका सिफ़र अशारिया आठ फ़ीसद, ज़ेर जंगलात का इलाका यहाँ पर है अड़सठ अशारिया पाँच फ़ीसद और मुस्तकिल चरागाह यहाँ पे कोई दिखाई नहीं देती और जो दीगर है उसको दिया गया है उन्नीस फ़ीसद। उसी तरह दूसरी शक्ल की तरफ आते हैं हम लोग। ये शक्ल में हमको भारत के बारे में बताया गया है कि भारत में ज़मीन का इस्तेमाल 2011 में किस तरह था। सबसे पहले काबिल काश्त ज़मीन थी हमारे पास बावन अशारिया आठ फ़ीसद। मुस्तकिल काश्त रेड कलर को देखिए चार अशारिया दो फ़ीसद। ज़ेर जंगलात यानी जंगलात का इलाका था हमारे पास 2011 में तेईस अशारिया एक। मुस्तकिल चरागाह थे हमारे पास तीन अशारिया पाँच और दीगर सोलह अशारिया चार। अब इनको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे चंद सवालात दिए गए हैं, इसको जवाब देने की कोशिश करेंगे। अब इन दोनों तस्वीरों का मुवाज़ना करने के बाद हमको इन सवाल के जवाब देना है। किस मुल्क में ज़ेर जंगलात इलाके का फ़ीसद ज़्यादा है? जंगलात का इलाका जापान में ज़्यादा है। ज़ेर काश्त ज़मीन का फ़ीसद किस मुल्क में ज़्यादा है? ज़ेर काश्त के लिए हम लोग देखेंगे पीला रंग, लाइट कलर जो दिया है, हल्का पीला कलर इस्तेमाल किया गया है। जापान में है ग्यारह अशारिया सात और भारत में है बावन अशारिया आठ। तो ज़्यादा फ़ीसद कहाँ का आएगा? भारत का आएगा। अगला सवाल है, मज़कूरा बाला दोनों सवाल पर गौर करते हुए भारत और जापान की कुदरती साख्त और आब हवा की ज़मीन का इस्तेमाल से किस तरह मरबूत करेंगे? जापान और हिंदुस्तान की मरबूत साख्त के बारे में हम किस तरह मरबूत करेंगे कि जापान का जो इलाका है सबसे ज़्यादा वहाँ पर चरागाह मौजूद हैं, मुस्तकिल चरागाह का फ़ीसद बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब वहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है, जंगे घने जंगलात हैं। जोग्राफियाई वजाहत, आपको ये बात अच्छी तरह ज़हन नशीन हो गई होगी कि मुख्तलिफ़ मुल्कों में ज़मीन के इस्तेमाल का तनासुब मुख्तलिफ़ होता है, यानी अलग अलग मुल्कों में ज़मीन का तनासुब अलग अलग होगा, मुख्तलिफ़ होगा। ज़मीन की दस्तयाबी, मुल्क की आबादी और उसके मेयार नीज़ ज़रूरत का असर ज़मीन के इस्तेमाल की साख्त का फ़र्क पर पड़ता है। मसलन जापान में ज़ेर जंगलात ज़मीन का तनासुब कम होने की वजह से मुस्तकिल ज़ेर काश्त इलाके का फ़ीसद बहुत कम है। इसके मुकाबले में भारत में ज़ेर जंगलात ज़मीन का फ़ीसद कम होने की वजह से मुस्तकिल ज़ेर काश्त ज़मीन का फ़ीसद ज़्यादा है। किसी मुल्क में ज़मीन के इस्तेमाल के मुताले से इस मुल्क की तरक्की की सतह का पता चलता है। जैसा यहाँ पे हमको शक्ल में बताया गया है कि जापान हिंदुस्तान से ज़्यादा तरक्की याफ्ता मुल्क है। ज़मीन की मिल्कियत और हक़ मिल्कियत। जोग्राफियाई वजाहत, सात बारह की नकल। ज़मीन के इस्तेमाल के मुताले में हमने पढ़ा है कि ज़मीन का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है। ज़मीन ज़ाती या सरकारी मिल्कियत की होती है। इसके मुतालिक से हुकूमत के महकमे महसूल में इंदराज किया जाता है। इंदराज की गई ज़मीन के मुतालिक तमाम तर मालूमात महकमे महसूल के सात बारह की नकल नामी दस्तावेज़ में लिखी जाती है। इससे मुतालिक हम कुछ मालूमात हासिल करेंगे। सात बारह की नकल के ज़रिए किसी ज़मीन का हक मिल्कियत किसका है ये पता चलता है। ये दस्तावेज़ महकमे महसूल के इंद्राजी दफ्तर से जारी किया जाता है। शुमार नंबर सात और बारह ये ज़मीन की मिल्कियती हक के मुतालिक कानून की महज शक है। बच्चों, हम यहाँ पे एक सात बारह की जो नकल दी हुई है इसका मुताला करते हैं। देखिए, ये हमारे हुकूमत महाराष्ट्र की तरफ से जारी करता है एक सात बारह है। इसके अंदर आप हम देखेंगे कि हम जिससे ज़मीन ख़रीदते हैं, यानी उस ज़मीन का मालिक कौन है, उसके बाद वो ज़मीन की पैमाइश कितनी है, कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है, ये तमाम मालूमात इस सात बारह में दी हुई होती हैं। जैसा हमको यहाँ सामने दिखाई दे रहा है ये तस्वीर में कि ये नाम है, गांव का नाम है वडजिरे, तालुका पारनेर और ज़िला अहमदनगर। इसके बारे में आपको बताया जा रहा है कि एक सात बारह की कॉपी है जिसका जो ओरिजिनल मालिक है उसका नाम है अशोक दत्तात्रेय सुरोडे और उनकी जो ज़मीन है वो है यहाँ पे उसकी पैमाइश दी है, देखिए। उसके बाद ये ज़मीन के अंदर कितने लोग शामिल हैं ये तमाम के नाम उसके नीचे एक के नीचे एक दिए हुए हैं। और उसके बाद जो खाते क्रमांक जो दिया हुआ है, यानी वो ज़मीन के आजू बाजू में, शुमाल में, जुनूब में कौन कौन है, ये तमाम चीज़ें जो है ये सात बारह के अंदर दी हुई होती हैं। उसी तरह ये दूसरा खाका एक दिया हुआ है जिसमें लिखा हुआ है कि गांव नमूना बारह, कि जो महाराष्ट्र के अंदर जो अधिकार अभिलेख पत्रक है जिसमें महाराष्ट्र ज़मीन महसूल अधिकारी अभिलेख आणि नोंदवह्या तयार करणे व सुस्थितीत ठेवणे नियम एकोणीसशे इकहत्तर यादी नियम एकोणतीस। तो ये जो ज़मीन है उसके बारे में आपको नीचे दिया हुआ है कि ये कौन सी ज़मीन है, क्या इसके ऊपर सिंचाई होती है क्या, क्या खेती होती है क्या, कैसी किस टाइप की ज़मीन है, ये तमाम चीज़ें इसके अंदर दी हुई हैं। ऐसी ज़मीन जिसके ऊपर काश्तकारी की जाती है वो हम लोग रिहाइश के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसके बाद अगले अगला है मालमत्ता पत्रक, जिसको हम बोलते हैं पीआर कार्ड, और इसमें भी दिया हुआ है कि आपकी ज़मीन कितनी है, इसमें कौन कौन हिस्सेदार है। ये देखिए यहाँ पे तमाम चीज़ें जो है दी हुई होती है। तो इस करना है, इसको हम कहते हैं मिल्कियत के दस्तावेज़। सात बारह की नकल गोया ज़मीन का एक किस्म का आईना होता है, क्योंकि इसे देखकर अमली तौर पर ज़मीन तक न जाते हुए ज़मीन के मुतालिक तमाम तर इंदराज और मालूमात बैठे बैठे हासिल हो जाती है।
महकमे महसूल के दफ्तर के एक रजिस्टर में कुल मिल्कियत हक, ज़मीन पर लिया गया कर्ज़, खेत, ज़मीन की मुंतकली, ज़ेर काश्त फसल के का इलाका वग़ैरह का इंदराज होता है। इस तरह गाँव का नमूना नंबर सात और गाँव का नमूना नंबर बारह मिलकर सात बारह की नकल तैयार होती है। इस वजह से इसे सात बारह की नकल कहते हैं। ज़मीन और महकमे महसूल के बेहतर इंतज़ाम के लिए हर गांव के तलाटी के पास ये गांव नमूना होता है। अब हम देखते हैं कि सात बारह की नकल किस तरह पढ़ी जाती है। सात बारह की नकल किस तरह पढ़ी जाती है। भोग वटादार दर्जा एक, यानी ये ज़मीन पुश्त दर पुश्त चली आ रही है। ख़ानदान की मिल्कियत। भोग वटादार दर्जा नंबर दो, यानी हुकूमत ने कम ज़मीन रखने वाले या बेज़मीन लोगों को दी गई ज़मीन जिसे ज़िला कलेक्टर की इजाज़त की शर्त पर बेचा, किराए पर, रहन या अतिये की सूरत में दिया जा सकता है। इसके नीचे आकार में ज़मीन पर लगाए हुए टैक्स का इंदराज रुपये और पैसे की शक्ल में होता है। दीगर हक में मिल्कियत के दीगर हक इदारों का नाम दिया होता है। इसी तरह ज़मीन पर लिया गया कर्ज़ अदा किया गया है या नहीं, ये भी सात बारह की नकल के ज़रिए मालूम होता है। मिल्कियत का कार्ड, प्रॉपर्टी कार्ड। ज़ेर ज़राई ज़मीन की मिल्कियत का इंदराज मिल्कियत का कार्ड में किया जाता है। हक़ मिल्कियत और ज़मीन का रकबा बताने वाले कार्ड शहरी ज़मीन की पैमाइश करने वाले इदारे सिटी सर्वे ऑफिस से मिलते हैं। इसमें दर्ज ज़ैल मालूमात होती हैं। सिटी सर्वे का नंबर शुमार, आखिरी प्लाट का शुमार नंबर, टैक्स की रकम, मिल्कियत का रकबा, हिज़्ब मामूल हक वगैरह। बच्चों, इसे हमेशा जहन में रखें, ज़मीन के इस्तेमाल पर असरअंदाज होने वाले अवामिल। देही ज़मीन का इस्तेमाल और शहरी ज़मीन का इस्तेमाल। देही ज़मीन आब हवा, मिट्टी, ढलान की साख्त, आबपाशी की सहूलियात, कुदरती वसाइल, हुकूमत की पॉलिसी। शहरी ज़मीन का इस्तेमाल, ज़मीनी इलाके का मकाम, कुदरती वसाइल, तामीर इमारत पॉलिसी, नक़ल व हमल के रास्ते, सनअतकारी, तिजारत, खेल कूद और तफरी की सहूलतें, हुकूमत की पॉलिसी।
बताइए तो भला। शक्ल की मदद से सवालों के जवाब दीजिए। हम आपके सामने एक शक्ल बता रहे हैं। देखिए, ये शक्ल है। ये शक्ल है भारत में उमूदी तौर पर ज़मीन के इस्तेमाल में हुई तब्दीली और रुझान सन 2090 से 2011 के दरमियान में। बच्चों, इनके अंदर देखिए, अब कुछ चीज़ें आपको गौर करनी चाहिए। जैसे जंगल के लिए ब्लू नीला रंग इस्तेमाल हुआ है, गैर ज़राई ज़मीन के लिए ऑरेंज कलर इस्तेमाल हुआ है, चरागाह के लिए लाइट हल्का काला कलर इस्तेमाल किया गया है, दीगर ज़मीन के लिए पीले रंग का इस्तेमाल है, अफ्तादा ज़मीन के लिए नीला रंग इस्तेमाल हुआ है और कुल ज़ेर काश्त इलाके के लिए हरे रंग का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। इस तस्वीर को हम गौर से मुशाहिदा कीजिए। देखिए, जैसे हम लोग रियाजी में पढ़ते हैं, दो एक्सिस, एक एक्स महवर होता है, एक वाई महवर होता है। तो नीचे का जो महवर है ये एक्स महवर के ऊपर दिया है साल दो हज़ार नव्वद इक्यानवे, दो हज़ार, सन 2000 से 2001 तक और फिर 2010 से 2011 तक की ये तमाम चीज़ें आपके सामने दी गई है। अब यहाँ पे चंद सवालात दिए हैं, हमको इसकी मदद से सवाल के जवाब ढूंढना है। पहला सवाल है, दो हज़ार नव्वद इक्यानवे इन सालों में ज़मीन को कौन सा इस्तेमाल 2010-11 तक कम होता हुआ नज़र आता है, इसकी क्या सबब हो सकता है? दो हज़ार नव्वद इक्यानवे के अरसे में ज़राई इलाके और दीगर गैर ज़राई ज़मीन का इस्तेमाल 2010-11 तक कम होता हुआ नज़र आता है। इसका सबब बढ़ती हुई शहरी कारी हो सकती है, यानी शहरों के अंदर जो बढ़ती हुई आबादी है इसकी वजह हो सकती है। सवाल नंबर दो है, ज़मीन के इस्तेमाल की कौन सी किस्म बड़े पैमाने पर दिखाई देती है, इसका भारत की माशियत से किस तरह ताल्लुक़ कायम कर सकते हैं? देखिए बच्चों, ज़राअत के इस्तेमाल के लिए बड़े पैमाने पर ज़मीन का इस्तेमाल होता है और होता हुआ हमको दिखाई भी देता है। इससे ये बात ज़ाहिर होती है कि भारत की माशियत ज़राअत पर मुनहसिर है, ज़राअत पर ही मुबनी होती है। सवाल नंबर तीन है, ज़ेर काश्त इलाकों में कमी होने का मतलब अनाज की किल्लत का होना, क्या ऐसा कहा जा सकता है?
ज़ेर काश्त इलाकों में कमी होने का मतलब अनाज की किल्लत का होना नहीं कहा जा सकता। इसकी वजह है जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कम से कम इलाके में अनाज की पैदावार में हम इजाफ़ा कर सकते हैं, जैसा आजकल नई नई टेक्निक इस्तेमाल करके किया जाता है। कोशिश करके देखिए बच्चों, अभी हम आपके सामने एक खाका पेश कर रहे हैं। इस खाके का मुशाहिदा करके चंद सवालात के आपको जवाब देना है। देखिए इस खाके को गौर से देखिए, इसमें कौन कौन सी चीज़ें दी गई हैं। एक है ज़ेर काश्त इलाका, ज़ेर जंगलात इलाका, ज़ेर काश्त का इलाका, चरागाह और काबिल काश्त, इफ्तादा इलाका और इफ्तादा इलाका। ये रियासत महाराष्ट्र का ज़मीन का इस्तेमाल 2010-11 का हमको मुशाहिदा करना है और चंद सवालात के जवाब देना है। जैसा पहले सवाल है, काबिल काश्त ज़मीन कितने फ़ीसद है? देखिए उसको बताया गया है नीले रंग में, ब्लू कलर में, तो जवाब हम बता सकते हैं काबिल काश्त ज़मीन है पैंसठ अशारिया आठ फ़ीसद। अगला सवाल है, बंजर ज़मीन का फ़ीसद क्या है? बंजर ज़मीन का फ़ीसद यहाँ पे जो कि हमने पढ़ा है अफ्तादा ज़मीन, यानी ऐसी ज़मीन जिसके ऊपर फसल नहीं उगाई जाती, वो है अफ्तादा ज़मीन आठ अशारिया तीन फ़ीसद। अगला सवाल है, महाराष्ट्र में ज़ेर जंगलात इलाका कितना फ़ीसद है? जवाब में लिखेंगे ज़ेर जंगलात इलाका सोलह अशारिया नौ फ़ीसद है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, महाराष्ट्र में गैर ज़राई ज़मीन का फ़ीसद क्या है? देखिए उसके लिए पीला रंग इस्तेमाल हो रहा है, येलो, जिसको यहाँ बताया गया है गैर काश्त इलाका। तो महाराष्ट्र में गैर ज़राई ज़मीन यानी जिसके ऊपर काश्तकारी नहीं होती, फसल नहीं उगाई जाती, वो है दस अशारिया दो फ़ीसद। कोशिश करके देखिए, यहाँ पर 2003, 2010, 2017 का एक सैटेलाइट इमेज आपके सामने तस्वीर नज़र आ रही है। ये सैटेलाइट से ली गई तस्वीर मोंढा गांव तालुका हिंगाना ज़िला नागपुर के ज़मीन के इस्तेमाल की है। मुख्तलिफ़ सालों में ज़मीन का इस्तेमाल में होने वाले फ़र्क को इसके ज़रिए बताया गया है कि किस तरह जो है ज़मीन का इस्तेमाल होता है। बच्चों, इसको बगौर मुशाहिदा करें और ज़मीन के इस्तेमाल में होने वाले फ़र्क को बगौर देखें और इसके मुतालिक अपनी बयाज़ में इसे नोट करें। उम्मीद है आप तमाम को ये लेसन सबक हमारा पसंद आया होगा, समझ गए होंगे। इस सबक के नुकात को हमेशा ध्यान में रखें। तो आज का सबक यहीं पे ख़त्म होता है। अगले सेशन में एक नए सबक के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।